Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो के जरिए मैं आपके दो सवालों का जवाब दूंगा जो हर एक स्टूडेंट के मन में उठ रहे हैं। पहला सवाल तो ये है कि क्या नीट 23 के Exam pattern में कुछ चेंजेज होंगे या फिर ये नीट 22 की तरह ही होगा। दूसरा सवाल ये है कि नीट 23 के application form कब से स्टार्ट होंगे, जिसका आपको बेसब्री से इंतजार है। तो बच्चों, एनटीए के ऑफिशियल RTI के जवाब के मुताबिक इस साल नीट 23 के Exam pattern में कोई चेंजेस नहीं होगा। Exam pattern सेम 22 जैसा ही होगा। एग्जाम टाइमिंग 3 आवर्स 20 मिनट्स यानी 200 मिनट्स का होगा। तीनों सब्जेक्ट्स के फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में दो पार्ट्स होंगे। पार्ट्स बी में 5 क्वेश्चन ऑप्शनल यानी 15 क्वेश्चन होंगे, उसमें 10 क्वेश्चन आपको करने हैं, 5 उसमें छोड़ने हैं। तो एनटीए ने ये तो पहले ही क्लियर कर दिया है कि नीट का एग्जाम सेवन्थ मई 23 को होगा और पेन एंड पेपर मोड पर होगा, ऑनलाइन नहीं होगा। तो आपको नीट 22 के पेपर के अकॉर्डिंग ही आप तैयारी करें, उसी का पैटर्न फॉलो करना है। नीट 23 के application form की स्टार्टिंग डेट की बात करें तो ये रिलायबल सोर्सेज के अकॉर्डिंग फरवरी second वीक में स्टार्ट हो सकते हैं। फरवरी second वीक में स्टार्ट होंगे तो इसके application form की एंड, अ, होने की डेट मार्च, अ, second वीक तक रहेगी, यानी एक महीने तक ये फॉर्म रहते हैं। आपको एक महीने के अंदर अंदर ये फॉर्म फिल करने हैं। फिर भी अगर कोई मिस्टेक हो जाती है तो इसमें करेक्शन विंडो भी ओपन होता है, जिसमें हर एक फील्ड में आप करेक्शन कर सकते हैं। तो आपको स्टेप बाय स्टेप ये कैसे फिल करना है इसके बारे में हम आपको एग्जाम के पल के साथ में बता देंगे जब ये फॉर्म रिलीज होंगे। आप अपने स्टडी पर फोकस करें। application form जैसे ही रिलीज होंगे हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। Best of luck.